अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back to Apna teacher dot com. आज हम बात करने जा रहे हैं इकोनॉमिक्स के एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे, वो है consumer behavior. और consumer behavior को समझने से पहले कुछ कॉन्सेप्ट हैं और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है utility का। अब ये utility का कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसको मैं एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ आपको, फिर फर्दर इसको हम मूव करेंगे। इसकी डिफरेंट टाइप्स हैं, डिफरेंट अप्रोचेस हैं। तो utility क्या होती है, इसको एक आसान ज़बान पे समझते हैं, उसके बाद इसकी इंग्लिश डेफिनेशन पढ़ेंगे कि क्या होती है। फ़र्ज़ करें मैं ऑफिस से घर आया, ऑफिस से मैं घर आया तो जाहिर सी बात है भाई, ऑफिस से घर आया तो मुझे प्यास लगी। तो जब प्यास लगी और मैंने फ्रिज खोला, अपना फ्रिज खोला, उसमें पानी था, मैंने पानी पिया। तो जब पानी मैंने पिया तो ऑब्वियसली सी बात है मेरी एक सेटिस्फैक्शन हुई इस पानी को पीने से। जो वो सेटिस्फैक्शन हुई तो वो क्या है, वो मेरी utility है। फिर मैंने क्या करा, मैंने अगला गिलास पानी का पिया, तो जो पहली सेटिस्फैक्शन थी ना मेरी, मतलब जो मैंने पहला गिलास पिया था पानी का, वो दूसरे गिलास से ज़्यादा थी। क्यों? क्योंकि उस वक्त मैं ज़्यादा प्यासा था और अब मैं थोड़ा कम प्यासा हुआ। तो अब अगर मैं utility की डेफिनेशन को पढ़ता हूँ, उस डेफिनेशन से, उस एग्जाम्पल से लिंक करके जो मैंने आपको बताई, कौन सी वाली, पानी वाली, जो मैंने ऑफिस से आके पानी पिया तो मेरी क्या पूरी हुई, सेटिस्फैक्शन। तो utility की जो डेफिनेशन है वो है लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन, या अगर इसको आप सिर्फ सेटिस्फैक्शन भी कह लो तो भी गलत नहीं होगा। आपने जब पानी पिया तो आपकी एक नीड फुलफिल हुई, आप सेटिस्फाई हुए उस पानी को पीने से। और पहले गिलास की सेटिस्फैक्शन बहुत ज़्यादा थी as compare to second glass, जब आपने दूसरा गिलास पिया पानी का। तो utility जो है वो सिंपल सी बात है, एक कॉन्सेप्ट दिमाग में बिठा लो, वो है लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन। क्या है? लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन कह लो, पावर ऑफ सेटिस्फैक्शन कह लो, या सिर्फ सेटिस्फैक्शन कह लो। ये हो गई सिंपल सी बात utility की। अब हम बात करते हैं, इसकी दो अप्रोचेस हैं। कितनी अप्रोचेस हैं? दो अप्रोचेस हैं। एक है Ordinal Approach, एक है Cardinal Approach. कौन कौन सी अप्रोचेस हैं? एक है Ordinal Approach और एक है Cardinal Approach. अब ये दो अप्रोचेस क्यों हैं? इन दोनों अप्रोचेस में एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक बहुत मेजर फर्क है। वो फर्क क्या है उसको देखते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। तो Ordinal Approach क्या कहता है? वो कहता है we can not measure the utility.
but we can rank. अब इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है? इंपॉर्टेंट बात है वी कैन नॉट मेजर। ये एक इंपॉर्टेंट बात है जो Ordinal Approach को Cardinal Approach से डिफरेंट करती है। इन दोनों में एक बेसिक फर्क ही यही है कि ये कहता है वी कैन नॉट मेजर, मतलब हम इसको नंबर में मेजर नहीं कर सकते, इसको हम सिर्फ रैंक कर सकते हैं। रैंक 1 पे मेरी ये utility है, रैंक 2 पे मेरी ये सेटिस्फेक्शन है, रैंक 3 पे मेरी ये सेटिस्फेक्शन है। और जब Cardinal Approach पे हम बात करते हैं, Cardinal Approach कहता है we can measure the utility in numbers, मतलब हम नंबर्स में अपनी utility को मेजर कर सकते हैं। अब इसको समझने के लिए एक आसान सी एग्जाम्पल है जो यहाँ पर मैं रखूंगा और इंशाल्लाह आपको Cardinal Approach समझ में आ जाएगी कि utility की Cardinal Approach क्या कहती है। मैं एक इसकी एग्जाम्पल देता हूं आपको। दो बंदे हैं, मिस्टर ए और मिस्टर बी। ये गए एक मोबाइल शॉप पे एक मोबाइल खरीदने। मोबाइल शॉप पे गए मोबाइल खरीदने। मोबाइल वाले ने कहा कि भाई ये मोबाइल है बीस हज़ार रुपये का। दोनों को सेम प्राइस कोट करी, वो थी ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड कोट करी। जब मिस्टर ए ने बोला, मिस्टर ए ने बार्गेनिंग करना स्टार्ट करी, तो मिस्टर ए ने कहा कि यार ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ इनफ है, मैं इस मोबाइल को ख़रीद लेता हूँ, मेरी जो सेटिस्फेक्शन है वो पूरी हो जाएगी इस मोबाइल को ख़रीदने से। तो वो क्या कहता है, मिस्टर ए कहता है कि भाई ठीक है ये मुझे दे दो, मैं ये ख़रीद लेता हूँ। मतलब मिस्टर ए एग्री हो गया उस मोबाइल को परचेज करने के लिए, कितने में, ट्वेंटी थाउजेंड में। ठीक है। मिस्टर बी कहता है, मिस्टर बी कहता है कि यार इसको थोड़ा कम करो। वो बार्गेन करता है, थोड़ा निगोशिएट करता है। तो क-, जो हमारा दुकानदार होता है वो कहता है कि चलो ठीक है तुम आप पंद्रह हज़ार रुपये दे दो। वो पंद्रह हज़ार रुपये में एग्री हो जाता है इस मोबाइल को बेचने के लिए। तो मिस्टर ए की सेटिस्फैक्शन कितने पैसे में पूरी हुई, ट्वेंटी थाउजेंड में। और मिस्टर बी की सेटिस्फैक्शन कितने में पूरी हुई, फिफ्टीन थाउजेंड में। तो मिस्टर ए की सेटिस्फैक्शन को जब हम मेजर कर रहे हैं नंबर में, नंबर्स में, तो मिस्टर ए की सेटिस्फैक्शन को जब हम मेजर करेंगे वो होगी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज उसने पे करे अपनी सेटिस्फैक्शन को फुलफिल करने के लिए, उस मोबाइल की नीड को फुलफिल करने के लिए। तो ये कहता है Cardinal Approach कि मैं इसको मेजर कर रहा हूं नंबर पे, और वो नंबर क्या था, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज उस यूनिट को परचेज करने के लिए। और मिस्टर बी के केस में वो फिफ्टीन थाउजेंड हो गया क्योंकि उसकी सेटिस्फैक्शन फिफ्टीन थाउजेंड में पूरी हो गई, उसकी मोबाइल की नीड फिफ्टीन थाउजेंड में सेटिस्फाई हो गई। सिंपल सी बात थी, Cardinal Approach को हम मेजर कर सकते हैं किस तरीके से, नंबर के लिए। तो Cardinal Approach ये कहता है कि आप किसी भी चीज़ को कंज्यूम करने के लिए, किसी भी चीज़ को कंज्यूम करने के लिए जो प्राइस पे करते हो वो आपकी क्या होती है, utility होती है। ये कहता है Cardinal Approach.
अब इसमें एक छोटी सी बात है, एक छोटी सी कॉन्सेप्ट है, वो मैं आपको देता हूँ कि जो हमारे पास फ्रीली अवेलेबल गुड्स होते हैं, जिसकी कोई प्राइस नहीं होती, जिसके कोई पैसे नहीं होते, उसको आप किस तरीके से Cardinal Approach में मेजर करोगे। लाइक मैं कॉन्सेप्ट दूंगा आपको बारिश का। अगर बारिश में आप जा रहे हो नहाने के लिए, बारिश को एंजॉय करने के लिए, तो सेटिस्फैक्शन तो आपकी फिर भी पूरी हो रही है, मगर उसको मेजर कैसे करोगे भाई? Cardinal Approach कहता है utility को आप मेजर कर रहे हो, यहाँ पर तो आप मेजर नहीं कर सकते, किस तरीके से करोगे? अब ये कहता है कि अगर आप पे कोई पाबंदी लगा दे कि अगर बारिश में नहाना है तो दो सौ रुपये दे दो, बारिश में नहा लेना, तो आप क्या कर रहे हो, उसको किसी मॉनेटरी टर्म पे, उसको मनी वैल्यू पे कन्वर्ट कर रहे हो, ऐसी जगह पे कन्वर्ट कर रहे हो जहां पर आपको पे करना होगा। तो Cardinal Approach कहता है कि भाई जो दो सौ रुपये दोगे ना बारिश में नहाने के लिए, दो सौ रुपये दोगे ना बारिश में नहाने के लिए, वो आपकी utility है, वो आपकी Cardinal Approach के तहत utility है। तो बेटा ये दो अप्रोचेस थी, कार्डिनल और Ordinal. इंशाल्लाह नेक्स्ट video में हम डिस्कस करेंगे टोटल utility को और मार्जिनल utility को। मिलते हैं नेक्स्ट video में, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you so much.